नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम ये समझने वाले हैं कि कैसे एक आम आदमी चेस्ट एक्सरे को देख सकता है और उसमें जो भी findings है उसको समझ सकता है। जब भी हम किसी एक्सरे को देखते हैं तो हम बिल्कुल ब्लैंक हो जाते हैं कि यार इसमें दिखा क्या रखा है। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं ये समझाने की कोशिश करूंगा कि जब भी आप किसी चेस्ट एक्सरे को देखें तो एटलीस्ट आप उसके बेसिक findings को समझ सकें। मैं फिर यहाँ डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि प्लीज़ इसे आप अपना फाइनल डायग्नोसिस ना मानें, अपने कंसल्टेंट से कंसल्ट जरूर करें, लेकिन मैं आपको बेसिक डिटेल समझाने की कोशिश करूंगा कि इसके माध्यम से आप समझ सकें कि हाँ चेस्ट एक्सरे क्या है। चलिए स्टार्ट करते हैं कि एक्सरे क्या है। जब भी एक्सरे बीम यानी कि जो किरणें हैं हमारे शरीर पर डलती है तो हमारे बॉडी पे, हमारे बॉडी का हर पार्ट अलग तरीके से रिएक्ट करता है। मसलन यहाँ पे यदि हमारी बॉडी के अंदर हवा भरी हुई है, एयर है, तो वो पूरा पार्ट ब्लैक हो जाएगा। यदि हमारे अंदर फैट टिश्यूज पे जब ये एक्सरे गिरती है तो ये थोड़ा सा ग्रेइश हो जाता है। थोड़ा सॉफ्ट टिश्यूज हैं जैसे हार्ट है तो उसका कलर हमारे पास लाइट ग्रे कलर का होगा। बोन्स जो है वो आप देखते हैं ऑफ वाइट कलर में होगी और जो भी मेटेलिक पार्ट होगा बॉडी के अंदर वो बिल्कुल वाइट आपको देखने को यहाँ से मिलेगा। तो ये बेसिक चीज़ है, ये आप समझ सकते हैं। अब आते हैं यहाँ पर कि जब भी कोई एक्सरे होता है तो उसे देखना कैसे है। हमें तो पहले दिक्कत आती है कि इसको लेफ्ट करें, राइट करें, ऊपर करें, नीचे करें। सिंपल सी बात है, कुछ चीज़ें जो आपको ज़रूर ऑब्जर्व करनी है। सबसे पहली चीज़ पेशेंट की डिटेल। आप देखें कि पेशेंट की डिटेल प्रॉपर है या नहीं, यहाँ पर आपको दिखेगा यहाँ पर, और यहाँ पर लिखा रहेगा चेस्ट पीए। पीए के मैं बाद में से एक्सप्लेन करता हूँ, पहले आप पेशेंट की डिटेल को कंफर्म कर लें। और जब भी एक्सरे को होल्ड करें तो ऐसा महसूस करें कि पेशेंट आपकी तरफ देख रहा है। जैसे मैं आपकी तरफ अगर देख रहा हूं तो आप जब भी एक्सरे को देखें तो ये जो व्यू है, आप हमेशा एक्सरे को इस प्रकार से होल्ड करें कि जो सामने पेशेंट है वो आपकी तरफ देख रहा है, तो आपसे कभी भी एरर नहीं होगी। कभी भी आपको लेफ्ट या मेरा लेफ्ट या आपका लेफ्ट, आपका राइट या मेरा राइट करने की जरूरत नहीं रहेगी। एक सिंपल तरीका है कि पेशेंट जो है आपकी तरफ देख रहा है। अब जब भी एक्सरे लिया जाता है वो दो तरीके से लिया जाता है। पहला, जो एक्सरे मशीन है वो सामने की तरफ हो और जो फिल्म है वो पीछे की तरफ है। तो ये जब एक्सरे बीम जो है सामने से डाली जाती है तो इनको बोलते हैं एंटीरो पोस्टीरियर व्यू, जिसको हम AP View भी कहते हैं। आपने देखिएगा कितनी बार एक्सरे पे लिखा होता है AP view, PA view. तो एपी का मतलब हो गया एंटीरो पोस्टीरियर। एंटीरो पोस्टीरियर का मतलब जो एक्सरे बीम है वो सामने से डाली गई है और फिल्म पीछे की तरफ है। ये बहुत कम हम रेयर केस में यूज़ करते हैं जब पेशेंट अनकॉन्शियस हो या चाहे एम्बुलेट नहीं किया जा सकता हो, ऐसी सिचुएशन में हम इसको यूज़ करते हैं, अदरवाइज इसका यूज़ नहीं करते हैं। दूसरा जो है हमारे पास आता है वो पोस्टीरियर एंटीरियर व्यू। इसके अंदर जो एक्सरे बीम है वो हम पीछे से डालते हैं। पेशेंट को हम बोलते हैं कि आप इस तरीके से खड़े हो जाएं और पेशेंट इस तरफ, जो फिल्म है वो सामने की तरफ है। तो जो एक्सरे बीम डाली गई है वो पीछे से डाली गई है और प्लेट जो है हमारी जो फिल्म है वो सामने की तरफ है, यानी कि बैक टू फ्रंट। इसे हम जो कहते हैं PA view.
PA view को सबसे अच्छा व्यू इसलिए माना जाता है क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा हम findings देख सकते हैं। पेशेंट जो है कॉन्शियस है और इसमें जो पोजीशन हमने बनाई है पेशेंट की है, अगर आपको थोड़ा सा अगर आपको एनाटॉमी का नॉलेज है तो आपको ज़रूर पता होगा कि हमारी जो स्कैपुला है वो रिट्रैक्टेड होती है और पेशेंट का जो PA view आता है वो बहुत अच्छा आता है। रेयर केस में जब पेशेंट, अ, कॉन्शियस नहीं है, आईसीयू में एडमिट है, तो हम AP View लेते हैं। तो दो व्यू हमारे पास हो चुके हैं, AP View और PA view. दोस्तों, इससे पहले कि हम एक्सरे को समझें, हमें कुछ बॉडी पार्ट्स को समझना बेहद ज़रूरी है जो हमें एक्सरे में अमूमन नज़र आते हैं। यदि हम किसी चेस्ट एक्सरे को ध्यान से देखें तो आप देखते हैं कि यहाँ सबसे पहले जो टॉप से हमें जो स्ट्रक्चर दिखता है वो होता है ये वाला। ये हमारी श्वास नली है जिसे हम ट्रैकिया कहते हैं, जो वर्टिब्रल कॉलम के साथ साथ में पैरेलल आपको आगे पीछे नजर आती है इस तरीके से। ये हमारी कॉलर बोन जिसे हम क्लेविकल कहते हैं, ये यहाँ नजर आती है दोनों तरफ। और ये हमारी कंधे की जो हड्डियां हैं जिसे हम स्कैपुला कहते हैं वो साइड में नजर आती है। इसके साथ में आती है हमारी पसलियां। पसलियां जो हैं ये आप देख सकते हैं 1 2 3 4 5 जो हैं ये सारी आपकी रिब्स हैं। एंटीरियर और पोस्टीरियर रिब्स हमें देखने को मिलती है। आगे वाली जो पसलियां हैं उनको हम एंटीरियर रिब्स कहते हैं, जो पीछे की तरफ से जो पसलियां नजर आती है उन्हें हम पोस्टीरियर रिब्स कहते हैं। साथ साथ में जब हम यहाँ आते हैं, हमारे जो लंग्स हैं, जो फेफड़े जिन्हें हम कहते हैं, जो राइट लंग है उसमें 3 लोब होते हैं, 1 2 और 3, ये 3 सेक्शंस में बना होता है। और जो लेफ्ट लंग होता है वो 2 सेक्शंस में बना हुआ होता है। और यहाँ पर इस जगह पे आप जो ये कॉर्नर देख रहे हैं, that is very important, इसको कॉस्टोफ्रेनिक एंगल कहते हैं। ये कॉस्टोफ्रेनिक एंगल एक खास तरह की चीज़ है जिसके अंदर जब भी कोई फ्लूइड, जब भी कोई आप मान के चले कोई द्रव इसमें भरता है तो ये सारा बह के यहाँ इकट्ठा हो जाता है मेनली। जैसे कि प्लूरल इफ्यूजन जब होता है तब हम उस केस में देखेंगे आने वाले समय में, तो यहाँ पर ये इकट्ठा होता है, इसको कॉस्टोफ्रेनिक एंगल कहते हैं। इसको कार्डियोफ्रेनिक एंगल बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर ये जो दिख रहा है हमारा हार्ट है, ये जो आप देख रहे हैं ये पूरा इसमें हार्ट है जो आपको यहाँ पे देख सकते हैं। और ये जो चीज़ आपको पूरी दिख रही है ये है हमारा डायफ्राम। डायफ्राम हमारी एब्डोमिनल कैविटी यानी कि जो पेट वाला हिस्सा है उसको हमारे जो थोरेसिक जो कैविटी है उससे अलग करता है। एब्डोमिनल कैविटी और थोरेसिक कैविटी के बीच की जो लेयर है, जो डायफ्राम, ये ऊपर नीचे सांस के साथ होता रहता है और ये राइट साइड से थोड़ा सा अप और लेफ्ट साइड में थोड़ा सा डाउन होता है। और ये जो स्पेस है आप जहाँ देखते हैं अंदर पूरा, ये एयर स्पेस है जिसमें से हवा आती है और जाती है। तो ये इस तरीके से आप ये देख सकते हैं, ये पूरा एक बेसिक स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलता है। अब किसी भी एक्सरे को देखने के कुछ सिद्धांत हैं, यदि इन स्टेप्स को आपने फॉलो कर लिया तो आप काफ़ी कुछ एक्सरे को समझ पाएंगे। इनमें सबसे पहले जो चीज़ है हमारे पास स्ट्रेटेजी है वो है आर आई पी स्ट्रेटेजी, जिसमें है rotation, inspiration, position and exposure. और उसके बाद में हम क्वालिटी असेसमेंट जो दूसरा देखेंगे A B C D E, यानी कि एयरवे, ब्रीदिंग, कार्डियक और डायफ्राम और एक्स्ट्रा सारी चीज़ें हैं। अब एक एक करके इनको हम समझने की कोशिश करते हैं कि ये चीज़ कैसे काम करती है। सबसे पहले हम बात करते हैं रोटेशन की। देखिए, रोटेशन का मतलब है कि पेशेंट किस पोजीशन में एक्सरे पे खड़ा है।
इसमें इस चीज़ को चेक करने के लिए कि अगर पेशेंट सही सीधा खड़ा है नहीं खड़ा है, तो आप जैसी कोई एक्सरे आपके पास आता है तो आप यहाँ देखें पहले इस जगह पे, अगर पेशेंट बिल्कुल सीधा खड़ा है सामने की तरफ तो यहाँ पर जो उसकी वर्टिब्रा है और ये आपकी ट्रैकिया है, तो जितनी जो क्लेविकल है, कॉलर बोन, कॉलर बोन दोनों तरफ के कॉलर बोन की जो दूरी है वो बिल्कुल बराबर होगी। जो इसका मीडियल एंड है क्लेविकल का वो दोनों तरफ बराबर है, यानी कि पेशेंट बिल्कुल प्रॉपर रोटेशन पे खड़ा है, इसमें रोटेशनल एरर नहीं है और एक्सरे बीम सीधी जा रही है। इस चीज को आप यहां देख सकते हैं एक्सरे के अंदर। ये हमारी कॉलर बोन है, देख, देख सकते हैं आप, इधर से भी कॉलर बोन आ रही है हमारे पास, ये हमारा स्पाइनस प्रोसेस है और दोनों के बीच की जो दूरी है वो बराबर है। लेकिन यदि अगर पेशेंट हल्का सा भी रोटेटेड है, हल्का टेढ़ा खड़ा है या मैं ऐसे खड़ा हूं, ऐसी सिचुएशन में जो एक्सरे आएगा वो आप देख सकते हैं। यहाँ लेफ्ट साइड के अंदर आप देख सकते हैं रोटेशन है, ये रोटेशनल एरर है। ये आपका स्पाइनस प्रोसेस जो आप देखते हैं थोड़ा सा डिविएटेड है, इस तरफ बढ़ रहा है। जो मीडियल एंड है आपका राइट साइड का क्लेविकल का, वो उसके पास में, जबकि ये दूरी ज़्यादा है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये दूरी ज़्यादा है। तो एक एक्सरे को आप देखते समझ सकते हैं कि रोटेशनल एरर है या नहीं, तो बहुत देखते ही आपको क्लियर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, सेकंड आता है हमारे पास इंस्पिरेशन। जब भी हम पेशेंट का एक्सरे लेते हैं तो हम कहते हैं कि बहुत तेज तेज हवा आप अंदर लीजिए, होल्ड करके रखें। जब हम हवा को होल्ड करते हैं इस सिचुएशन में जो डायफ्राम है नीचे का वो हिस्सा नीचे की तरफ खिसकता है और अंदर का वॉल्यूम बढ़ जाता है। सारे ऑर्गन्स जो है बाहर की तरफ रिट्रैक्ट होते हैं, अंदर का वॉल्यूम बढ़ जाता है। और अच्छे इंस्पिरेशन के लिए माना जाता है कि जितने भी जो पोस्टीरियर रिब्स हैं, ये रिब्स आप देख सकते हैं एक दो तीन चार, ये कम से कम आठ से दस पोस्टीरियर रिब्स विजिबल होनी चाहिए। तो इसे कहेंगे हम गुड इंस्पिरेटरी एफर्ट्स। और यदि पेशेंट ने ढंग से हवा अंदर नहीं ली है तो आपका एक्सरे इस तरीके से आएगा। अब जरा हम गिनते हैं इसमें रिब्स कितनी दिख रही है। जैसे हम काउंट करें one two three four five six, छः से ज़्यादा नहीं दिख रही है। तो इसीलिए हमने इसे कहा पुअर इंस्पिरेटरी एफर्ट, ढंग से पूरी हवा नहीं भरी, एक्सरे साफ नहीं आया, आप देख सकते हैं। अब लेकिन अब हमने बोला कि रुको रुको एक काम करो, फिर से हवा पूरी अंदर लो, पूरा उसको अंदर उसमें अच्छा इंस्पिरेटरी एफर्ट किए, तो अब उसका एक्सरे लिया तो हम काउंट कर सकते हैं one two three four five six seven eight nine ten. Ten आप देख सकते हैं दिस इसके अंदर आपको दिख रही है, यानी कि this is good inspiratory effort. इसे आप कह सकते हैं कि ये एक अच्छा एक्सरे है, इसमें इंस्पिरेशन अच्छा था। तो दूसरा जो सिद्धांत था वो इंस्पिरेशन का था। थर्ड हम आ जाते हैं हमारे पास पोजीशन पे। पोजीशन बहुत मैटर करती है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एपी और PA view, यदि पेशेंट का PA view है यानी कि जो एक्सरे बीम आ रही है वो पीछे से आ रही है, इस सिचुएशन में जो हार्ट है वो इससे ज्यादा दूरी पे होता है। और आप समझ सकते हैं जब दूरी ज्यादा होती है तो ये छोटा दिखता है, आप देख सकते हैं। अगर एक्सरे बीम पीछे से आ रही है इस सिचुएशन के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ। तो ऐसी सिचुएशन में हार्ट जो है, ये एक्सरे फिल्म है हमारी, ये लाइट इधर से आ रही है, तो हार्ट की जो साइज आ रही है वो 13 सेंटीमीटर आपको हमें छोटा दिख रहा है। लेकिन इसी पेशेंट को हम घुमा दें और हम अब ले रहे हैं AP view. AP view में लेते हैं तो हमारा जो एक्सरे सोर्स यहाँ है, अब हम रेज देते हैं तो हार्ट अब इसके पास आ गया, जबकि यहाँ इस कंडीशन में इसकी दूरी ज़्यादा थी, यहाँ ये पास में आ गया। तो अब हमें हार्ट का प्रोजेक्शन बड़ा दिख रहा है। अब हमारे पास हार्ट की साइज आ रही है 16। इसीलिए कितनी बार AP view को हम लोग ऑथेंटिक नहीं मानते, क्योंकि इसमें फॉल्स कार्डियोमेगेली यानी कि हार्ट हमें एनलार्ज बड़ा दिखता है, इसीलिए हम लोग इस चीज़ को नहीं मानते। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर पोजीशन कितनी मैटर करती है। यहाँ आप देख सकते हैं जो कार्डियक साइज आ रही है इस वक्त यहाँ पे सीटीआर, ये आ रही है छोटी, ये एक्चुअल जो है हमारा PA view आप देख सकते हैं वहाँ लिखा हुआ है एक्सरे के अंदर, और ये जो साइज आ रही है यहाँ पर हार्ट की, ये आ रही है। जबकि यहाँ पर अगर आप हार्ट को देखेंगे तो ये साइज बढ़िया है, इसे फॉल्स कार्डियोमेगेली भी कहते हैं। तो पोजीशन बहुत मैटर करती है। आप याद रखें कि एक्सरे किस व्यू में लिया गया है, और इसको आप जल्दबाजी में आप AP view को यह मत कहिए कि पेशेंट का जो हार्ट है वो एनलार्ज है, यहाँ पर यह बहुत नॉर्मल एरर हो सकती है। नेक्स्ट बात करते हैं एक्सपोजर की। एक्सपोजर का मतलब होता है कि कितनी एक्सरे रेज जो हैं बॉडी में एंटर की है। यदि हम पेशेंट को अंडर एक्सपोज करते हैं, जितने रिक्वायर्ड है उतनी एक्सरे नहीं जाती है अंदर, तो जो पार्ट है वो अंदर पूरे वाइटिश हो जाते हैं, पूरा एक्सरे वाइट जैसा आपको दिख रहा है, देखिए यहाँ पे चमक रहा है इस तरीके से। तो ये इसको कहेंगे हम अंडर एक्सपोज, ये पूरी तरीके से एक्सपोज नहीं हुआ है और यहाँ के जो पार्ट्स हैं पूरी तरीके से वाइट दिख रहे हैं। उसी तरीके से इसका विपरीत करते हैं, यदि हमने बहुत ज़्यादा एक्सरे जो रेज हैं वो अंदर दी है बॉडी जितने रिक्वायरमेंट से ज़्यादा, तो यहाँ पर हमें बहुत सारे जो पार्ट है वो इनविजिबल हो जाते हैं, एक्सरे पूरा ब्लैक हो जाएगा। तो इससे हम कहेंगे ओवर एक्सपोज, ये तरीके से ओवर एक्सपोज चुका है। नेक्स्ट जो है हमारे पास वो है करेक्ट जो एक्सपोजर है, एक बैलेंस एक्सपोजर, जितनी लाइट की जरूरत है यदि उतना है उसमें, तो हम लोग क्या करेंगे इसे करेक्ट एक्सपोजर। तो ये सारी चीज़ें हमारे पास तीनों चीज़ें हुए। अब आ जाते हैं हम लोग A B C D E approach के ऊपर। इसमें सबसे पहली जो चीज़ आती है वो आती है हमारे पास एयरवे। एयरवे असेस करने से पहले हमें सबसे पहले देखना है हमारा नॉर्मल स्ट्रक्चर। देखिए आप देखते हैं, जब भी आप देखते हैं ये ट्रैकिया हमारी और ये कराइना, कराइना वो पार्ट है जहां से ट्रैकिया दो पार्ट में अलग अलग डिवाइड हो रही है। इधर हमारे पास थ्री लोब्स होते हैं राइट साइड के अंदर, इधर टू लोब्स होते हैं बेसिक। और ये यहाँ से ये आप देख सकते हैं इसके अंदर ये राइट ब्रोंकस है और यहाँ से लेफ्ट ब्रोंकस आ रही है। तो एक सबसे पहले जैसे आप एक्सरे देखेंगे तो आप ये देखेंगे कि जो हमारी ट्रैकिया है, श्वास नली है, वो बराबर सही नॉर्मल डिविएटेड टेढ़ी मेढ़ी तो नहीं है कहीं। इस पोजीशन को देखने से अब आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई इफ्यूजन है, इसके अंदर कहीं डिविएटेड थोड़ी सी आपको टेढ़ी मिल रही है। इस चीज़ को और अच्छे से समझने के लिए हम यहाँ आ जाते हैं, यहाँ इस चीज़ को डिविएशन देखना तो ट्रैकियल डिविएशन, न्यूमोथोरेक्स। न्यूमोथोरेक्स ऐसी प्रॉब्लम है जिसके अंदर आपके जो फेफड़ों के अंदर, लंग के अंदर हवा भर जाती है बहुत ज़्यादा। तो आप इस व्यू को देख सकते हैं, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड के अंदर जितना भी है ये आप देख सकते हैं, लेफ्ट लंग के अंदर थोड़ा ज़्यादा ब्लैकिश दिख रहा है, जबकि राइट लंग जो है यहाँ पे अंदर वाइटिश पार्ट ज़्यादा दिख रहा है, यानी कि लेफ्ट लंग जो है वो अफेक्टेड है किससे, आपके न्यूमोथोरेक्स से। तो इस सिचुएशन के अंदर आप देख सकते हैं जो ट्रैकिया है वो थोड़ी सी डिविएटेड है, टेढ़ी झुकी हुई है, ये आपको ऑब्जर्व करना है। या हम कंडीशन बात करते हैं मास फॉर्मेशन की, ये देखिए, आप देखिए ट्रैकिया आई यहाँ से ये इस टाइप से मुड़ रही है। ये जो डिविएशन है, यहाँ पे कोई कैंसरस ग्रोथ हुई है, कोई सेल्स बढ़ गई हैं, तो यहाँ पे इनको हम देख सकते हैं। दूसरा आप और यहाँ देख सकते हैं कि प्लूरल इफ्यूजन, यदि फेफड़ों में पानी भर गया है तो आप देख सकते हैं ये जो नीचे का एरिया है, खास तरीके से आप देख सकते हैं राइट लंग के अंदर पानी भर चुका है तो उसको प्लूरल इफ्यूजन कहेंगे। और इस सिचुएशन को भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी डिविएशन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ मेटास्टेसिस हुआ है पूरी बॉडी के अंदर, जिसको हम लंग कैंसर भी कहते हैं, या पैचेस जो मैट्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पर, और यहाँ पर भी आपको डिविएशन देखने को मिलेगा। तो ये बहुत सारी चीज़ें ब्रीदिंग के अंदर आप देख सकते हैं। डिविएशन होना जरूरी नहीं है यहाँ पर, लेकिन ये जो ब्रीदिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं ये आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको देखने को मिलती है। नेक्स्ट है बोन्स। बोन्स की यदि हम बात करें तो आपको ऑब्जर्व करना है कि कहीं किसी प्रकार का कोई फ्रैक्चर तो नहीं है, कोई स्वेलिंग तो नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो रिब्स हैं पूरी टूटी हुई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लेविकल कॉलर बोन जो टूटी हुई है। तो आपको एक्सरे में ये भी ऑब्जर्व करना है कि हमारी सारी बोन्स जो हैं वो नॉर्मली अच्छे से इंटैक्टेड है या नहीं। थर्ड जो पार्ट हमें ऑब्जर्व करनी है वो चेस्ट एक्सरे में, वो है C T R, cardio thoracic ratio. ये है क्या चीज़ समझते हैं, यानी कि जो भी हमारी मान लीजिए थोरेसिक कैविटी है, एक सिंपल रूल आपको मैं बताने जा रहा हूं, जो थोरेसिक कैविटी जितनी होगी उसका जस्ट आधा आपकी कार्डियक डायमीटर होगा, यानी कि कार्डि थोरेसिक डायमीटर का जस्ट आधा है कार्डियक डायमीटर। इसका एक सिंपल फॉर्मूला यह है कि cardiac diameter is divided by thoracic diameter. मान लीजिए हमारा जो कार्डियक डायमीटर है वो 16 है और थोरेसिक डायमीटर यहां से यहां तक का हमारे पास 32 है, तो ये हो गया हमारे पास 0.5। ये नॉर्मल जो हमारे पास सीटीआर जो आएगा वो 0.5 है। नॉर्मली ऐसा होना चाहिए, ये आप जरूर ऑब्जर्व कर लें कि ये हार्ट जो है अपना नॉर्मल पोजीशन पे है या नहीं। अगर ये ओके है यानी कि हमारा सब कुछ ठीक ठाक है, आप सीटीआर से इस चीज़ को मेजर कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास डायफ्राम। डायफ्राम की यदि हम बात करें तो सबसे पहले आप इसको देखें, डायफ्राम जो है हमारे एक नॉर्मल स्टेट में जो होता है वो जो राइट साइड का डायफ्राम है वो थोड़ा सा अप एलिवेटेड होता है, जबकि लेफ्ट साइड का डायफ्राम है थोड़ा सा नीचे रहता है नॉर्मल पोजीशन में इसके अंदर। और यहाँ पर ये कॉस्टोफ्रेनियल जो एंगल है आप देख सकते हैं, ये वाला कोना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी कोई फ्लूइड आप देखा कि यदि किसी कोई भी चीज़ फर्श टेढ़ा होगा, यदि बाथरूम में भी यदि आपने पानी फैलाया है तो पानी सीधा वहां जाएगा उस एंगल पे जहां पे ढलान होगा। नेचुरली यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई इफ्यूजन होता है, फ्लूइड भरता है, तो जो कॉस्टोफ्रेनियल एंगल है यहाँ पर आके इकट्ठा हो जाता है यहाँ।
नेचुरली। तो आप ये देखिए जो एंगल है वो प्रॉपर दिख रहे हैं नहीं दिख रहे हैं, डायफ्राम अपने नॉर्मल पोजीशन पे नहीं, राइट साइड का जो डायफ्राम थोड़ा सा उठा हुआ होता है। यहाँ पर ये जो ब्लैंक पार्ट है ये स्टमक बबल है, इसको देख के कंफ्यूज मत होइए, इसको एयर मत समझिएगा, ये नॉर्मली ये नॉर्मल है और ये यहाँ पर होना चाहिए। तो लेफ्ट साइड का डायफ्राम जो है थोड़ा सा इस प्रकार से, या कोई अगर इसमें से किसी प्रकार की कोई एयर यहाँ पास नहीं हो रही है और यदि एयर पास हो रही है डायफ्राम के थ्रू तो एक सीरियस प्रॉब्लम होती है जिसको न्यूमोपेरिटोनियम कहते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ, यहाँ न्यूमोपेरिटोनियम के अंदर यहाँ इस तरीके से एयर आपको देखने को मिल रही है। ये एक सीरियस अलार्मिंग स्टेट है और पेशेंट को इमीडिएटली उसको हॉस्पिटलाइज करने की ज़रूरत है। और ई से आता है एक्स्ट्रा असेसमेंट और वो सारी चीज़ें जो थोड़ी सी एक्स्ट्रा है जो आपको एक्सरे में देखनी है। किसी भी प्रकार का यदि कोई एनजी ट्यूब डाली गई है पेशेंट को तो आप देखें एनजी ट्यूब यहाँ तक आप देख सकते हैं, फीडिंग ट्यूब जिसे कह सकते हैं वो आपको दिखेगी आपको एक्सरे के अंदर। दूसरा आप देख सकते हैं कोई पेस मेकर लगा हुआ है तो आप देख पाएंगे कि हाँ पेस मेकर अच्छे से काम कर रहा है। ये सारी एक्स्ट्रा चीज़ें हैं जो हर एक्सरे में आपको नहीं मिलेगी, लेकिन हो सकता है आपको मिल जाए। या आपको एंडोट्रेकियल ट्यूब आपको देखने को मिलेगी कि आपने डाल रखी है यदि उस पेशेंट को आपने दे रखी है। तो इस प्रकार से आप कुछ जनरल असेसमेंट एक्सरे से के संबंधी कर सकते हैं और कुछ जनरल अजम्पशंस आप अपने लिए या पेशेंट के लिए बना सकते हैं। मैं विश्वास करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और यदि वीडियो आपको पसंद आया दोस्तों तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारे आने वाले और भी रोचक वीडियो के अपडेट्स समय-समय पर अपने मोबाइल पर मैसेज के रूप में मिलते रहें और आप इसी तरीके से हमसे जुड़े रहें। Thank you so much, thanks for watching this video, thank you.